हलो अच्छा लोग मैं नहीं हम आपके लिए लेक्ट्र सेटिक्स का लेक्चर नमबर 15 और भाई ये हमारे इस चेप्टर का आखरी लेक्चर है ठीक है फ्रॉम नेक्स वीडियो अनवर्ड हम चेप्टर नमबर 2 स्टार्ट करेंगे लेक्ट्रिक पोटेंशियल, पोटेंशियल अच्छा लेक्ट्र नमबर 15 और भाई अगर आपने अभी तक हमारी बाकिसारी वीडियो नहीं देखी है तो भाई लिंक रिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी वीडियो उसका याप टाइप कर दीजिए पहले मैंने बोला भाई पहले समझा तो सही कि कंटीनियस करद मतलब होता क्या है ऐसे तु बढ़बढ करने लग जागा तो भाई मैं थोड़ी मालनूँगा बढ़ बैक शटन ब्रेक का मतलब है कि यहां से लेक्ट्रिक फीलैन चल रही ती चल रही चल रही थी एक दम से यह ब्रेक आगया सडन और उसको दुबारा फीलैन स्टार्ट तो भाई ऐसा कभी भी नहीं होगा तो भाई मैने पूछा उससे कि आसा क्यों मैठी सर बताओ त सता था क्यूं नहीं हो सकता कि Sudden Break नहीं सकता यह यहीं जस्टिफा करने के लए बोल रहा है हमारे को होता क्या है होता क्या है कि वाई जहां पर मालूव जा ना जहां पर हमारे Sudden Break आ गया उस पौइंट पर हमारी Electric Physicsективist की विल्यूञ हो जाएगी यहां पर जीरो होता है कि एक यूपॉन आर स्कूर में बिल्कुल ठीक भाई तो इसका बाद बोल रहे कि भाई एक बाद बाद क्या मैं इसको निख सकता हूं क्या क्यों पॉन जीरो इस इक्वल टू इस इक्वल टू इन्फिनिटी मतलब कि ऐसा सिच्वेशन इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे गायब तभी हो सकती है जब आम चार से कितनी दूरी पर चले गए हो इन्फाइनाइट दूरी पर चले गए हो जब तक चार्ज के पास रहेगा वो क्या रहेगी इसके अंदर सदें ब्रेग नहीं आ सकता तो बड़ा ही सिंपल सा कुश्चन था हमारा एक मार्स दो मार्स में पूछा जा सकता है मेरे साब से तुम्हार को ये बात बिलकुल अच चले जाते हैं मैं मेरी इंसे खास धर खास का थोड़ी लाइक बटन दबा दिया करें और थोड़ा कमेंट मोमेंट कर दिया करें ठीक है अच्छा तो भी अब क्या है अब क्या है next question एक्षल में नहीं है यकोशन लेकिन एक्षल में कहimenoy पाइक जो मुझे लगता है अच्छी डाइप है हरा और लाइक मतल्ब करानी है ये मेरे यहाड़ता है सब मेरे साबसी है तो यह टाइप किस से रिलेटेड है जी ये एक Q चार्ज रखा था प्लस Q चार्ज रखा था किस point पर 0,0,0 मैं खाए के रबाई 1 चार्ज था फ्लस 2 Q ये हबाई 2 A,0,0 मैं खाए के रबाई 1 चार्ज था माइनस 4 Q ये हमारा रखा था minus 4 A,0,0 स्ट्र ओपन तो स्फियर aujourd जम हैं उसके बाद मैंने कया बनाया स्फियर बनाया जिसका इस सेंटर स्टर मैंкое सोभना औरिजिन को आनए और उसका रेडियस कितना लिया उसका रेडियस लिया थ्री उसका रेडियस लिया 3A, औरीजिन किसको माना, सरी, सेंटर इसको माना, औरीजिन को स्फेर ड्राउ करा है, जिसका रेडियस कितना था, 3A, मैं गा भाई, बहुत सही, तो पहले तो यार यह देखो, यह द्राउ करते हैं अंदर एक्सेस पर, ठीक है, तो मैं सबसे पहले मैंने क्या बना दी, एक्सेस बनाती, तो यहाँ पर मैं एक्सेस बना रहा है, जहां से लेखना, ठीक है, यहाँ नहीं बना रहा है, यहाँ पर बना रहता हूँ, खुल्डी जगा है, ठीक है, अच्छे देख, मैं क्या बन गई, यहाँ बन गई, एक्सेस बन गई, मैंने क्या बन गई, आगे, क ये a है ये 2a है ये 3a है ये 4a है similarly ये minus a minus 2a minus 3a minus 4a तो भाई a, 0, 0 का मतलब x axis पर a दूरी a, 0, 0 का मतलब क्या ये 0 ये 0 तो yz 0 होगा तो इसका x axis होगा सरफ है ना इस पर a मतलब इस वाले point पर हमारा क्या रखा है plus plus q charge रखा है वागा ठीक है करसर 2a पर 2q रखा है वागा 2a पर plus 2q रखा है करसर minus 4 ये यहां पर क्या रखा है minus 4 q रखा है अच्छा दिया मैंने का फ़र करसर एक square draw करा center origin लिए वागा वाई center origin है ठीक है यहां से 3a का रेडियस लेकर मैंने क्या कर दिया एक sphere बना दिया ऐसे करके तो अगर 3a यहां से हो तो यहां से 3a होगा simple सी बात है मैं ठीक अब एक sphere बन गया मेरा तो भाई अब यह बोल रहा अब यह बोल रहा मेरे को कि भाई अब मुझे क्या बताना है अब मुझे पूछा गया मैंने बोला भाई ले सुलूशन ले सुलूशन नी भाई सुलूशन ठीक है तो भाई अब मुझे अब मुझे बताना है मैं अब भाई फ्लक्स सुन सुन भाई सुन फ्लक्स का मतलब होता है चार्ज अन्क्लोश अपॉन एपसाइल नौट अब भाई चार्ज कितना एंक्लोश हो रहा है अपॉन में epsilon 0 यह हमारों किसकी value देगा flux की value देगा बलगा charge and close भाई what तो इसने बोला भाई charge and close by this sphere कॉई flux इसके दुरू पूछ रहा है sphere के दुरू पूछ रहा है तो भाई यह तो sphere है इसके दुरू कितना charge and close है एक यह end close हो रहा है क्या end close हो रहा है Q तो यह दो चार्ज यहां पर फ्लक्स बनाएंगे तो कितना हो जाएगा 3Q अपॉन EPSILLE NOT क्या गया इससे फ्लक्स आ गया क्या गया ठीक है अच्छा अब यार एक चीज़ और कि मालों एक इसके अंदर इक डाइपोल रखा है तो उससे फ्लक्स कितना होगा उससे फ्लक्स होगा जीरू स्वाहाप तो यह वली टैप्धिया मारी का हो गई क्लियर हो गई एक भाई 1.31 जो 1.30 जिसमें तुम्हार को इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल एक लाइन चार्ड मतलब एक लीनियर वायर की विदाउट उसिंग गॉस्टिरम तो वो मैं तुम्हार को करा चुका हूँ अल्रेडी मेरे काल से लेक्ट्र नंबर 5 है है न तो वहाँ पर देख लेना हो ठीक है लेक्ट्र नंबर 5 के पूरा पूरा भाई कोशन कराएगा है ठीक है अच्छा तो भाई यह वाली चीज समझ लगेगा एक लोजिक लगेगा है ना बहुत सारे बच्चे इसको नहीं कर पाते ठीक है लेकिन बाई एक बार अगर तुमने कंसर्ट समझ लिया तो भाई कभी भी इसको नहीं भूलोगे ठीक है तो भाई यह हमारा कोशन है ठीक है अच्छा हमार को क्या दिया हुआ है x-axis y x-axis z-axis plus q minus q इन दोनों के बीच का length हमने खुद से ले लिया l खुद से कह ले लिया l जै राम जी की ठीक है इन negative x-axis है ठीक है अब यह बोल रहा है कि electric field increases uniformly along z-axis मतलब कि electric field का जो हमारा direction है वो क्या है z-axis के अलो electric field का जो direction है that is along z-axis मतलब कि इस axis के अलों गया electric field यह यह हमारे क्या है electric field की direction और बाई dipole moment कितना दे रखा है यह और बाई यह न constant नहीं है यह क्या हो रहा है increase हो रही है 10 newton 10 की पावर 5 है मेरे खाल से एक मठ देख लेते हैं 10 की पावर 5 न्यूटन पर कूलंब पर मीटर क्या बोला इसने 10 की पावर 5 न्यूटन पर कूलंब पर मीटर के हिसाब से क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है तो भाई अब मुझे क्या करना है ध्यार से देखिएगा कि हर मीटर बाद इतनी बढ़ जा रही है पर मीटर दे रखा यह electric field की value और यह पर मीटर मतलध मेरेको क्या दे रकी एग है एक्ट्रिक फील्ड पर यूनित लेन्ध थीक का यू थे रकिए यह electric field पर यूनित लेन्व मेरेको जेरे की ए डाइपोल मुमेंट पर दिरका 10गीप आवर माइनस 7 कूलम मीटर समसे वैलेट टॉर्क पूछा हुआ है तो भाई समसे वैलेट टॉर्क निकालना तो बहुत ही जाधा बढ़ा, सिंपल है देखो भाई दियान से टॉर्क पूछा है टॉर्क निकालना लेंगे तो पॉर्क का फॉर्मॉला क्या होता है फी क्रॉस ए समने बड़ा मैने वीठीक में बता है ठीक है थी, फी क्रॉस ए को सॉल्ल करेंगे क्या वहागा पी शाइन थीटा टॉर्क का नेगेटिव से positive, negative charge जा रहे है, positive charge जा रहे है, तो simple सी बात है सर्थ, dipolomatic interaction क्या होगी? इस तरफ, ठीक है दी, तो minus से plus की तरफ जा रहा है, P और यह इस तरफ जा रहा है, तो theta कितना हो गया, यहाँ पर theta हो गया, 180 degree, तो tau is equal to कितना देगा, P E sin 180 is equal to 0 sin 180 के value कितनी होती है 0 होती है तो वाई ये बात मेरे इसांसे तुम्हार को clear हो गई होगी तो torque निकल गया force निकालना चुरौती है वाई force थोड़ा सा ध्यान से देखके निकलेगा चलो यहां करनेंगे कोई दिकत नहीं है ठीक है second part में मुझसे पूछा गया है force ठीक है अच्छा तो यार एक चीज़ बताओ यहां पर electric field constant तो है नहीं बढ़ रही है अच्छा z axis के आला उपर जाते होगी क्या हो रही है बढ़ रही है तो ज़्यादा electric field कहा होगी A पर या B पर बढ़ रही है तो ज़्यादा electric field होगी B पर उससे कम होगी कहाँ पर A पर ठीक है सर तो B पर electric field ज़्यादा है A पर तो यार यहां पर बताएगे electric field on B is greater than electric field on A ठीक है तो सर electric field अगर B पर ज़्यादा A पर कम है तो हमार को पता है net force निकालना है और को net force निकालना है तो force on A निकालना पड़ेगा force on A कैसे निकालेंगे charge into E Q into E मैंने बताया था यह formula यूज होगा यहाँ पर है ना बाई तो Q into E तो Q into E यहाँ पर charge कितना है Q और E कितना है उपर की तरफ और positive charge है तो मैंने बताया था positive charge पर force का लगते है along the direction of electric field बताया था नो कि positive way कहाँ पर force लगते है along the direction of electric field यहाँ पर क्या आएगा towards towards A B force on B निकालते हैं force on B कितना आएगा देखो जहाँ से force on B आएगा अब यार देखो electric field उपर माल लेते हैं कितनी हो गई E dash हो गई कितनी हो गई E dash तो Q into E dash आएगा सर ठीक है और यह क्या आएगा towards negative charge कितना force लगते है opposite direction of electric field लगते है towards B से A की तरफ towards B A ठीक है जी अब यार यह E dash की value का पंगा E dash निकालते हैं E dash क्या है जितनी electric field यहाँ पर थी वो plus या इस length मर जितनी electric field का क्या आगया बढ़ातरी हुई है है ना वो है ना तो अब यार एक काम करते है यहाँ पर जो electric field जो कितनी थी E थी है ना और यह जो इतनी length में change आना electric field का यह हम कितना मालने थे delta E तो इसको में लिख सकता हूँ E plus delta E कितनी electric field बढ़ रही है 10 की power 5 क्यों कि मैंने बताए electric field पर unit length है ना तो L length में कितनी बढ़ेगी 10 की power 5 into L simple यह यह तो है यह एक simple से चीज़ बताओ अगर unit length है ना मैं कि आप बोल रहा हूँ unit length में कितनी electric field बढ़ रही है 10 की power 5 तो L length में कितनी electric field बढ़ेगी 10 की power 5 into L simple है ना वह यह ना भई यह एक फीज़ बताओ ने एक संतरा कितना 100 वेगा ठीक है तो L संतरे कितने हो गए 100 into L हतम है ना तो delta E की value कितनी आदेगी E delta E की value आदेगी 10 की power 5 into L ठीक है सर यह हमारा क्या आगया electric field आ गया है ना यहाँ पर put कर देंगे तो आरे यहाँ पर FB कितना निकल कर आ गया Q into में E plus Q into में 10 की power 5 into L सर बहुत सही समझ में आ गया हमारे ठीक है अच्छा अब एक चीर बताओ अब इसका force नीचे की तरह अच्छा पर किता है तो net force कैसे निकलेंगे F net कैसे निकलेंगे FB minus FA यह करके निकलेंगे FB minus FA ठीक है तो FB कितना हमारा यह Q into E plus Q into L into 10 की power 5 minus FA कितना है Q into E ठीक है Q into E से Q into E खतम Q into L 10 की power 5 यह हमारा क्या आगे F net सब्सक्राइब हमारे कोई का सब्सक्राइब स्क्रार में है ऑड फुर्शोrhद बाइब एक पी को सब्सक्राइब प्रफाइब नियूटन तो यहां कि अलेक्रिक फील्ट प्लस लेंथ में जितनी बड़ातरी को डिल्टा यह ले लिया बड़ातरी कैसे निकाली यूनित लेंथ में इतना दे रखा है तो लेंथ में कितना हो जाएगा इसको सॉल करा माइनस कर दिया आंसर अच्छा जी बड़ा गया ओ माइगाड सर जी ठीक है तो भाई यह हमारी क्या है बड़ी सिंपल सा कोश्चन है ठीक है मेरे काल जाए 27-28 कोश्चन देख लेना है एक बड़ी जान से है ना अच्छा जी तो यह आई होब तुम्हारे को लाइं लॉक टाउन चलने है बहुत बुरा हन है ठीक हैं से हमारा देश बर बुली तरहला पीडित है इस टेट तो भाई चोड़ा सा जो भी तुम्हारे घर से बाहर निकल रहा है तो तुम्हारे गली के आस्पास भी अगर वह निकल रहे तो यार उसको बूलो कि भाई मत निकल यार तीन तरिक सामें टूशन जाना है चार तारिक से सौरी, अगर चार तारिक से टुशन आना है तो, ठीक है यार, मतलब यार, live class की बात अलग है, है ना, और मतलब जो इस class के अंदर खड़े होके पढ़ाने की बात अलग है, मज़ा आता उसमें, है ना, बच्चों की सखले मिलती हैं, तो जो बच्चों की बेस्त ठीक है, हमने बोला, हमने बोला, कि हमारा क्या ना, एक यहाँ पर, यह माइनस, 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 फायल, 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 यह प्लेट है, यह एक प्लेट है, है ना, और एक यहाँ पर यह प्लेट है, यह प्लस, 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 ठीक है, दीक है, पिल्कुल सेंटर से, यहां से नेकिए यहां तक कि लेंथ कितनी है इसकी? L वान, ठीक है? अच्छा, इसको इधर की तरफ फेका गया, कितनी विलोस्टी से? VX विलोस्टी, कितनी विलोस्टी फेका गया? VX विलोस्टी से, इसका मास है में, चार्ज प्लस क्यों है? अच्छा, तो इसको रिपल करेंगा, रिपल करेंगा, तो इसको अपनी तरफ बुलाएगा? लला, है ना? तो भाई, मुझे क्या निकालना है, इसके ट्रेजेक्टरी निकालना है, क्या निकालना है? ट्रेजेक्टरी निकालना है, है ना? ट्रेजेक्टरी क्या प्रूफ करना है? प्रूफ करना है, प्रूफ करना है, और प्रूफ करना है, और प्रूफ क्रूफ करना है, और प्रू यासे हमने प्रोजेक्टायल करा रहा था मैं उसी सेम बेसिस को लेकिए करेंगे स्वारिक के तस कि यह सबत fightant फोर गुइनिय कि कि तरफ कि पिरिग कितना वो गया वीख कितना हो गयाДа V Venice है ना इसीशा वेरोप t इस उपर की डिरेक्शन में क्या कोई वेलोस्टी है? नहीं, सिर्फिसे डिरेक्शन में तो इडिशन लॉस्टी लग वेलोस्टी है? जीरो, अच्छा, अब यहर मैंने क्या किया? एक पर थोड़ा सा धक्का देखा रिशी स्रफ छोड़ दिया है तो एक्सेक्सिस के अलॉंग, क्या कोई भी फोर्स लग रहा है? मैंने क्या किया है? हलका से इसको यूं करके टक करके छोड़ दिया है है ना, वे एक्स वेलोस्टी देके छोड़ दिया तो X-axis पे तो कोई भी इस पर continuous force नहीं लग रहा है ना कोई भी continuous force X-axis पर नहीं लग रहा है तो force नहीं होगा तो acceleration भी नहीं होगा तो इसका मतलब acceleration लोग X-axis कितने है? जीरो अच्छा जी, acceleration लोग X-axis के क्या बात हाई? सर इस पर उपर की तरफ कितना force लगेगा Q into E के बराबर सिंबल सी बात है सर ये वाली रीजन में electric field कितनी है E दे रखी है हमारेको तो इस पर उपर की तरफ force कितना लगे है Q into E क्योंकि positive charge दे तो along the direction of electric field force लगता है तो भाई इस पर acceleration कितना है अब दे तो force कितना है इस पर Q into E तो force क्या होता है M into F or is equal to ma तो Q into E तो acceleration कितना है QE by M जा गया QE by M और किस direction में Y axis में उपर की तरफ तो acceleration लग Y axis कितना हो गया Q into E upon M मैं का जी बहुत से बहुत बढ़िया अच्छा तो यह एक चीज बताओ है ना अब यहां से मैं मालनीता हूँ कितना distance travel हुआ है Y distance travel कर रहा है Y axis में है ना और X axis में कितना distance travel कर रहा है L तो distance travel लाँ हो X axis कितना है L distance travel लाँ हो Y axis कितना है Y कोई दिख़्ेत तो लिए बात ती है दोनों के लिए time के same ही रहा होगा obviously बात ही है तो तुम्हार को पता ही है है ना 11th class के basic concepts है कि X axis और Y axis दोनों के लिए अगर एक single particle X और Y axis में move कर रहा है X Y plane में तो जितना time X axis के लिए होगा उतना time Y axis के लिए होगा अगर हम दोनों को कर रहे तो X axis के लिए और Y axis के लिए होगा save होगा तो सबसे पर यहां पर time निकाल लेए time निकाल ले है कौन सी equation लग रहे है देखो है हम से SUAT तो simple है यार SX is equal to UXT plus half AXT square second equation of motion SX कितना है L UX कितना है VXT कितना है T half कितना है half AX कितना है T square तो यह तो पूरा कितना हो गए 0 तो T यहां से कितना निकाल कर रहे है L upon VX तो यहां पर हमारा time कितना आगे L upon में VX हमारा क्या आचुका है time period आचुका है अब कुछ नहीं करना भाई just equation लगा दो क्या लगा दो equation लगा दो बस कौन सी सर भाई equation भाई SUAT दिख रहा है तो क्या कर दो second equation of motion along Y axis तो भाई SY is equal to UYT plus में AY half into AY into T square ठीक है SY कितना है Y is equal to UY कितना है 0 into T की जगा पे T रहें दो plus half A की जगा पे कितना लगा होगे Q into E upon M और T square के जगा इसका square क्या जगा L square अपन VX का square तो Y is equal to कितना आ गया Q into E upon में 2 into M into VX का square into L square और भाई देख लोग Q constant है E constant है 2 constant है M constant है VX constant है तो जितनी velocity दी वो तो change होनी सकती chart change होनी सकता है electric field change होनी सकती 2 or M तो कभी change होते ही नहीं तो यह पूरा का पूरा क्या हो गया constant हो गया तो Y is equal to क्या आ गया K into L square तो यार यह किसकी question है parabola की equation है ना और deviation कितना है इसको Y axis में इतना deviation है and this is the equation for parabola तो हमने prove कर दिया कि भाई यह parabola की equation satisfy कर रहा है plus वे इसका deviation कितना आ रहा है इसके बराबर आ रहा है और यहीं तुम्हार को क्या करना है prove करने तुम्हारी N C E R T में लिखा 1.32 या 1.33 यही है ना last additional का ठीक है तो भाई यह चार टाइप तो जो मुझे लग रहा था कि यार तुम लोग थोड़े से अटक सकते हो भी इसमें अच्छे कोश्चंस है जो ठीक है बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है तो भाई ऐसे वीडियोस देखते रहो हमारे पसंद आ रही है तो लाइक करो यार है ना सब्सक्राइब करो शेर करो जितना जाथ जाथ खर सकते हो और भाई कमेंट करके जरूर बताया करो कि भाई यह वीडियोस पसंद आई है यह नहीं आई है ठीक है तो तिल देन all the very best